नमस्कार। मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया कि जिन रोगियों को गुर्दे में पथरियाँ बन जाती हैं, उन्हें अपने पथरी बढ़ने से रोकने के लिए या उसको बार बार बनने से रोकने के लिए अपने खाने पीने में क्या परहेज करना चाहिए। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप अपने खाने पीने में क्या खा सकते हैं जिससे कि आपका रोग अधिक ना बढ़े। यदि आप अपने भोजन की थाली को देखें तो कुछ इस प्रकार से दिखेगी जिसमें आप नाना प्रकार के भोज्य पदार्थ सजाते हैं। इसको एक चित्र के माध्यम से समझें तो आपकी खाने की थाली कुछ इस प्रकार दिखेगी। पर आइए अब हम बात करते हैं कि कौन सी कटोरी में आप किस प्रकार का खाना रखें जिसके खाने से आपका पथरी रोग नहीं बढ़ेगा। दाल की कटोरी में आप क्या रखें? आप ऐसी दालें प्रयोग कर सकते हैं जिनमें प्रोटीन की मात्रा कम होती है। सामान्य भाषा में कहें तो हल्की दालें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे मूंग की दाल या अरहर की दाल, और आप इसे एक ही कटोरी एक बार में खाएँ तो बेहतर। सब्जी वाली कटोरी में क्या? मैंने आपको बताया था कि पत्ती वाली सब्जियाँ खाना आपके लिए ठीक नहीं, मगर आप हरी सब्जियों का प्रयोग कर सकते हैं। कुछ लोगों को भ्रांति होती है कि जिन सब्जियों में बीज होते हैं उन्हें खाना पथरी के रोगी के लिए ठीक नहीं, जैसे कि टमाटर या भिंडी या परमल या करेला। यहाँ पे मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ कि आप इन सभी सब्जियों का प्रयोग कर सकते हैं। टमाटर खाने से पथरी पे कोई प्रभाव नहीं, भिंडी खाने से पथरी पे कोई प्रभाव नहीं, करेला खाना आपके लिए लाभप्रद होगा। डेयरी प्रोडक्ट्स वाली कटोरी में क्या? आप 24 घंटे में एक या दो गिलास दूध पी सकते हैं, इससे ज्यादा दूध का सेवन ठीक नहीं। इसी प्रकार आप एक कटोरी दही पूरे दिन भर में इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ कि क्योंकि दूध और दूध के प्रोडक्ट्स में कैल्शियम ज़्यादा होता है, इसलिए रोगी समझते हैं कि हमें दूध को बिल्कुल जीरो कर देना चाहिए। ऐसा करना ठीक नहीं। कैल्शियम इंटेक जीरो कर देने से आपको कई प्रकार से स्वास्थ्य की हानियाँ हो सकती हैं और पथरी रोग को भी बढ़ोतरी मिल सकती है। थोड़ा कैल्शियम खाते रहना आपके लिए ठीक होगा। सलाद वाले हिस्से में क्या?
देखिए, आप पत्ती वाली सलाद ना खाएँ, मगर गाजर खाना आपके लिए लाभप्रद है। प्याज खाने में कोई आपत्ति नहीं, टमाटर खाने में, खीरा खाने में कोई आपत्ति नहीं, बल्कि आप इसको अधिक खाएँ तो आपके लिए अच्छा होगा। पानी के बारे में क्या विचार होना चाहिए? ज़ाहिर है, यदि आप पथरी रोग से बचना चाहते हैं तो अगर आप पानी की मात्रा बहुतायत से लेंगे तो यह एक सबसे अधिक प्रभावकारी तरीका है। आवश्यकता इस बात की है कि आप 24 घंटे में बांट कर पानी पिएँ और आपका दिन भर का इंटेक तीन लीटर से चार लीटर के बीच में होना चाहिए। यदि हम एक सामान्य ग्लास को देखें तो आप 10 से 12 ग्लास पानी का सेवन 24 घंटे में करें। ध्यान रखें, सोने से पहले दो ग्लास पानी पी के सोएँ, जिससे रात में सोते समय आपके शरीर में पानी की मात्रा कम ना हो और रात में आपके शरीर में डिहाइड्रेशन की स्थिति पैदा ना हो। फलों वाले स्थान पे क्या? सेब खाना आपके लिए बहुत हितकारी है। इसी प्रकार नींबू, संतरा, पपीता, तरबूज जैसे रंगीन फल खाना भी आपके लिए हितकारी है। आप इनका प्रयोग जितनी आपकी इच्छा करे उतना कर सकते हैं। मांसाहारी भोजन के हिस्से में मैंने आपको बताया, किसी भी प्रकार का मांसाहारी भोजन खाना आपके लिए ठीक नहीं। हाँ, मगर आप अंडों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अंडे आप एक या दो जितने खाना चाहें खाएँ, आपकी इच्छा के ऊपर है। इससे पथरी रोग में कोई बढ़ोतरी नहीं होती। जूस या अन्य पेय पदार्थ वाले हिस्से में क्या? यहाँ मुझे आपको बताना है कि नींबू पानी पीना, मौसमी संतरे का रस पीना, यह पथरी के रोगी के लिए सबसे अधिक लाभप्रद होता है। नींबू का पानी जितना पीना चाहिए पथरी रोग से बचने के लिए, उतना पी पाना किसी भी मनुष्य के लिए संभव नहीं होता है। इसलिए आप अगर संतरा, मौसमी और नींबू तीनों को बांट बांट कर पिएँगे तो आपके लिए अच्छा होगा। इसी प्रकार आप नारियल का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। चावल वाली कटोरी में क्या? चावल खाने से भी पथरी के रोगी को कोई हानि नहीं है। आप सीधा चावल या उसके द्वारा बनाई कोई भी चावल की चीज़ें आप खा सकते हैं। और अंत में आपकी रोटियाँ कैसी होनी चाहिए? यदि आप मल्टीग्रेन आटे की रोटी खाएँगे या आपके खाने में थोड़ा चोकर का आटे की अधिकता होगी तो आपका कैल्शियम का इंटेक थोड़ा कम होगा और आपके पथरी थोड़ा कम बनेगी।
आशा है इस वीडियो में आपको दी गई जानकारी से आप लाभान्वित होंगे और यदि आप इन सभी बिंदुओं का ध्यान रखेंगे तो आप पथरी रोग के बढ़ने से बचे रहेंगे।